हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि यूपी ट्रिपल ट्रिपल एस सी आयोग जो है इतनी तेज़ी से काम क्यों कर रहा है। ठीक है, अभी तक तो ये पिछले कई वर्षों में इतना लेट काम कर रहा था, लेकिन लेखपाल भर्ती के लिए इतना तेज़ी से आयोग एक्टिव हो गया है कि उसने पेपर कराया, एक ही दिन में आंसर की जारी की और 20 दिन में तुरंत रिवाइज्ड आंसर की जारी कर दी। ठीक है, इसका रिजल्ट कब आने वाला है, कौन है अशोक अग्रवाल जो बार बार आपको अपडेट देते रहते हैं, उनके बारे में जानेंगे, और नई भर्ती आपकी कब आ रही है उसके बारे में पूरा देखेंगे इस वीडियो में, एक एक चीज़ समझेंगे। आजकल अशोक अग्रवाल बहुत चर्चा में हैं, ये कौन व्यक्ति हैं और क्या यूपी ट्रिपल एस सी के मेंबर हैं और कैसी कैसी अपडेट देते हैं, ये भी इस वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए, यूपी रिजल्ट जो लेखपाल का है, इसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आप सबके लिए है कि इसका जो परिणाम है वो जल्द ही जारी होने वाला है और पूरा एनालिसिस के साथ इस वीडियो में एक एक चीज़ को हम लोग समझेंगे। तो देखिए, यूपी लेखपाल भर्ती दो, में दो हज़ार दो लाख बारह हज़ार उम्मीदवार जो है परीक्षा दिए थे। इकतीस जुलाई को आपका पेपर हुआ था। आपको बता दें कि दो लाख बारह हज़ार उम्मीदवार अपने परिणाम का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। बता दें कि उम्मीदवार भी कट ऑफ का इंतजार कर रहे हैं, कितने कट ऑफ तक पहुंचा जा सकता है, क्योंकि लाखों उम्मीदवार एक बड़ा सपना था कि हम भी लेखपाल बने, क्योंकि लंबे समय के बाद लेखपाल भर्ती आठ हज़ार पचासी पदों के लिए आई थी, जो अब पूरा होते दिख रही है। तो बिल्कुल सही बात है कि ये भर्ती में कोई कोर्ट वाला मामला नहीं, कोई भी अभी रिट नहीं है, ये भर्ती पूरी फ्रेश होने वाली है। और जो धांधली वगैरह हुई थी वो तो अब कोई टाल नहीं सकता है, जितनी होनी थी वो हो चुकी है। अभी इसका रिजल्ट आने वाला है, आप सबको पता होगा इसका आंसर की जो है रिवाइज्ड आंसर की जारी हो गया है। फिर वहीं UP triple S C लेखपाल की तरफ से जो अपडेट दिया गया है, आयोग से यूपी लेखपाल भर्ती के परिणाम के संबंध में अपडेट प्राप्त हो गया है। आपको बता दें कि यूपी लेखपाल भर्ती का परिणाम अक्टूबर के पहले सप्ताह में जारी किया जा सकता है। ये देखिए, अभी जो अशोक अग्रवाल है उनके बारे में बात करते हैं कि उनका अपडेट क्या था, वो कब मानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी जो है अपना रिजल्ट जारी करेगी, और उनका इसके पहले क्या मानना था कि जो रिवाइज्ड आंसर की है वो कब जारी की जा सकती थी, उन्होंने क्या अपडेट दिया था और कितना सही हुआ था, ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को आप लोग पूरा देखिए और एक एक पॉइंट को समझते जाइए। बता दें कि लेखपाल की भर्ती को पूरा करने के लिए आयोग काफ़ी तेज़ी से काम कर रहा है। मैंने पहले आपको बताया था कि आठ हज़ार जो पचासी पद हैं, बहुत बड़ी भर्ती है, 2015 के बाद सात वर्षों बाद हो रही है और लेखपाल की कमी बहुत ज़्यादा हो गई है, क्योंकि जो लेखपाल थे उनका प्रमोशन भी हो गया है, बारह तेरह सौ रेवेन्यू इंस्पेक्टर बन चुके हैं, राजस्व निरीक्षक बन चुके हैं। तो इसलिए लेखपाल के अभी बहुत सारी वैकेंसीज आनी है। आप सब ने ट्विटर हैंडल यूपी गवर्नमेंट का देखा था अभी कल परसों में, ठीक है। आंसर की पच्चीस सितंबर के आसपास जारी की जानी थी। आप सबको पता होगा पहले जो रिवाइज्ड आंसर की थी, जो अशोक अग्रवाल थे, उनका जो यूपी ट्रिपल एस सी के मेंबर है वो भी पहले ही बता रहे थे कि अक्टूबर में आपकी रिवाइज्ड आंसर की आएगी और दिसंबर में आपका रिजल्ट आएगा, उनका अपडेट था, मैं बता रहा हूँ। लेकिन क्या हुआ कि आपका जो सात सितंबर को वो रिवाइज्ड आंसर की, मतलब बीस दिन पहले ही जारी हो गई, ठीक है।
इसके सितंबर के पहले हफ्ते में जारी कर दी गई। इससे तो यह लग रहा है कि रिजल्ट अभी ज़्यादा समय नहीं लगेगा, आपका रिजल्ट भी सितंबर के आखिरी या अक्टूबर के पहले हफ्ते में जारी होने की पूरी पूरी उम्मीद है। बिल्कुल दोस्तों सही बात है, क्योंकि जो एक लेखपाल है वो लगभग तीन से चार हलकों का काम कर रहा है, बहुत ज़्यादा ओवरलोड काम है। और यूपी ट्रिपल एस सी जो ये आयोग है ये भी जानता है कि लेखपाल जो है सरकार की नीतियों को आगे बढ़ाते हैं और कोई भी गवर्नमेंट चाहे कि इतनी बड़ी भर्ती जल्दी से जल्दी पूरा हो, क्योंकि 2024 वर्ष में लोकसभा का चुनाव है और उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा संसदीय लोकसभा सीटें वाला राज्य है, अस्सी सीटें यहाँ से हैं। तो कोई ये सरकार नहीं चाहेगी कि ये भर्ती जितना विलम्ब होगा उससे बेरोजगारी और ज़्यादा बढ़ेगी और लोगों में रोष ज़्यादा पैदा होगा। इसलिए गवर्नमेंट भी चाहेगी कि आठ हज़ार पद जो है जल्दी से जल्दी भरें और सबके घरों में खुशियाँ जो है दी जाए। अब बात कर लेते हैं कि नई भर्ती के बारे में, इसका नोटिफिकेशन आपको कब तक देखने को मिल जाएगा। एक एक चीज़ को हम लोग पॉइंट वाइज समझते चलेंगे इस वीडियो में, ठीक है। अभी कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश में लेखपाल भर्ती परीक्षा का आयोजन करके पदों को भरा गया था। कहाँ भरा गया था? अभी भरा नहीं गया है, वो भरा जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके बाद ही लेखपालों का प्रमोशन राजस्व निरीक्षक के पदों पर होने के कारण चौवालीस सौ तिरालीस पद, लगभग पाँच हज़ार के पद, हम भी कुछ तीन चार सौ पद और आपके बढ़ेंगे तो पाँच हज़ार के पद आसपास हो जाएंगे, खाली हो गए हैं। जिसके बाद अब फिर से लेखपाल भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लेकिन कब किया जाएगा उसके लिए आपको नोटिफिकेशन अभी पहले पेट का पेपर दे लीजिए पंद्रह सोलह अक्टूबर को, उसके बाद आपको ये जो है भर्ती अगले साल जनवरी वनवरी में इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है, जनवरी फरवरी में, ठीक है। उत्तर प्रदेश में सरकारी नौकरी की तैयारी में लगी युवा अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल उत्तर प्रदेश में लेखपालों का प्रमोशन होने के कारण चौवालीस सौ तिरालीस पद खाली पड़े हैं। इन पदों पर जल्द ही भर्ती प्रक्रिया शुरू होनी है, इसके लिए जल्द ही नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, जिसके साथ ही आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तो आपका आवेदन प्रोसेस क्या होगा, कब होगा, इसके बारे में जो है अपडेट देखेंगे। अभी हम आपको बता देते हैं कि यूपी लेखपाल जो है तीस हज़ार आठ सौ सत्ताईस पद जो है यूपी में टोटल हैं लेखपालों के। बता दें यूपी में लेखपाल के कुल तीस हज़ार आठ सौ सत्ताईस पद हैं। लेखपालों को प्रोन्नत करके रेवेन्यू इंस्पेक्टर यानी राजस्व निरीक्षक का पद देने के बाद राजस्व राज्य में लेखपाल उन्नीस हज़ार पाँच सौ नौ पद भर लिए गए हैं, जबकि ग्यारह हज़ार तीन सौ अट्ठाईस पद अभी भी खाली हैं। और इसके ग्यारह हज़ार तीन सौ अट्ठाईस पदों के सापेक्ष आठ हज़ार पचासी जो आपके पेपर हुए हैं वो भर्ती जो है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा भर्ती प्रक्रिया पूरी की जा रही है। लेकिन इसके बाद भी लेखपाल के लगभग चौवालीस सौ तिरसठ पद वर्तमान में खाली हैं। तो आपकी जो ये आठ हज़ार पचासी पद वाली भर्ती है ये भी जो है पूरी होने के बाद जो पेट का एग्ज़ाम दे रहे हैं उसके पेट के एग्ज़ाम के बाद आपका जो है लेखपाल भर्ती आपकी आएगी। जिन बच्चों का इस बार पचहत्तर मार्क्स से कम है या जिनके भी इस बार नहीं होने के चांस या जो बॉर्डर लाइन पे पचहत्तर छिहत्तर के आसपास हैं, वो लोग कृपया तैयारी चालू कर जारी रखें और पेट में कम से कम अस्सी पचासी नंबर लेके आएँ ताकि अगली लेखपाल भर्ती में आप सब बैठ सकें। ये वहाँ से अशोक अग्रवाल हैं, ठीक है, अशोक अग्रवाल जी हैं ये UP triple S C member of UP triple S C, ये यूपी ट्रिपल एस सी के सदस्य हैं और इन एम कॉम पी एच डी ये सब जो इनकी डिग्रियाँ हैं। और इन ये क्या करते हैं, जैसे कोई बच्चा इन पे कमेंट करता है कि सर लेखपाल का जो रिवाइज्ड आंसर की कब तक जारी होगा, तो ये महोदय मतलब पहले बताते थे कि आपका जो अक्टूबर लास्ट या नवंबर में रिवाइज्ड आंसर की आएगी, इतना लेट बताते थे। फिर एक एक बालक ने एक रिजल्ट के लिए इनको कमेंट किया इनके पोस्ट पर ट्विटर पर, तो इन्होंने कहा कि बच्चे ने पूछा सर लेखपाल का रिजल्ट कब तक आएगा, तो इन्होंने बताया था रिजल्ट जो आपका नवंबर लास्ट या दिसंबर लास्ट को, दिसंबर फर्स्ट वीक में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनका भी अभी इनको कुछ पता ही नहीं है, जैसे आयोग के मेंबर तो हैं लेकिन ये अपडेट जो देते हैं अभी तक इनका अपडेट जो है सही हो नहीं पाया है। कोई भी अपडेट जो दिए थे, चाहे वो रिवाइज्ड आंसर की का हो, चाहे वो पेपर का हो, पेपर का भी इन्होंने गलत अपडेट दिया था। मैंने इनके सारे ट्विटर कमेंट्स पढ़ते हैं, पढ़े हैं और सारे यूट्यूब चैनल वाले बहुत सारे दोस्त जो है वीडियो बनाते हैं इनके ऊपर। इन्होंने ये, ये कहा इस दिन आएगी, ऐसी आएगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। मैं आपको बता रहा हूँ कि लेखपालों की भारी संख्या में कमी है, इसलिए जो है गवर्नमेंट चाहती है कि आपके पद जल्दी से जल्दी भरे जाएँ और कोई भी सरकार अपनी खिल्ली नहीं उड़ाना चाहती है। और चुनाव के टाइम वो भी 2024 में आप सबका चुनाव है, इसलिए जो आपका रिजल्ट है UP triple S C लेखपाल का, वो अक्टूबर के फर्स्ट वीक में या इसी महीने के लास्ट में आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और क्योंकि लेखपाल ओवरलोड ओवर प्रेशर में काम कर रहे हैं इस टाइम, और ये गवर्नमेंट को ये बात पता है, इसलिए इसकी जल्दी जो है विज्ञापन जल्दी पूरा हो गया। और नई भर्ती जो है अगले साल बहुत सारी भर्तियां हैं, चाहे वो शिक्षक भर्ती हो, चाहे टीजीटी की नई भर्ती हो, चाहे वो लेखपाल की भर्ती हो, चाहे UP POLICE की भर्ती हो, चाहे अग्निशामन या फिर दरोगा की, जो वन रक्षक की बहुत सारी भर्तियाँ अगले साल आपको एक तरफ से देखने को मिलेंगी, क्योंकि चुनाव 2024 में। इसलिए आप सब इसकी जो है जिनके भी अच्छे मार्क्स है पचहत्तर प्लस, वो लोग अपने Document Verification की तैयारी करें, जल्द ही आपका रिजल्ट आने वाला है। तो इस वीडियो में इतना अपडेट जो मुझे मिला था मैंने आपको बता दिया। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो नहीं पसंद आए तो वीडियो को डिसलाइक करके आप कुछ भी अपना रिव्यू कमेंट दे सकते हैं। अगर अभी आपने the fire study channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग फायर स्टडी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही लेखपाल से संबंधित या UP triple S C से संबंधित जो भी खबर रहेगी आपके लिए मैं लाता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और हाँ, आपके लिए एक अपडेट है कि जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो ट्रिपल UP triple S C का जो प्रीवियस ईयर पेट का एग्जाम हुआ था वो पूरा पेपर जो है सॉल्व कराया जाएगा दोनों मीटिंग वाला। तो आप लोग वीडियो को लाइक करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।